नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर धर्मेंद्र कुमार, मेरे YouTube channel Divya homeo care में आप लोग को स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए एक महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें आपको एक syrup के बारे में बताऊंगा जो किसी भी प्रकार के दर्द के लिए बहुत ही उपयोगी है। चाहे किसी भी प्रकार के दर्द हो, चाहे वह आपको बात का दर्द हो, साइटिका का दर्द हो, गठिया का दर्द हो, या स्पॉन्डिलाइटिस यानी जो इस देखते हैं पीछे का पार्ट जो, तो स्पॉन्डिलाइटिस का दर्द हो, या फिर आपके मांसपेशी का दर्द हो, या फिर किसी भी जोड़ों का दर्द हो, चाहे घुटने का दर्द हो या फिर कलाई का दर्द हो, या एलर्जी के कारण अगर आपको दर्द होता है, तो इस प्रकार किसी भी प्रकार के अगर दर्द है तो उस दर्द में ये दवा बहुत ही इफेक्टेड साबित होता है, बहुत ही उपयोगी, बहुत ही यूजफुल यह दवा है दोस्तों, जिसका नाम है hymusa. यह hymusa जो कि syrup में आता है और यह किसी भी प्रकार के दर्द में बहुत ही इफेक्टेड syrup है। चूँकि यह जब से मैं विगत 5-7 वर्षों से इस syrup को मैं अपने पेशेंट को रिक्वायर करता हूँ, देता हूँ, और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मुझे आता है। 100% इसका रिजल्ट आता है दोस्तों। तो इसको आप किसी भी प्रकार का अगर दर्द है तो उसमें आप hymusa का प्रयोग कर सकते हैं। और इसमें एक सबसे बड़ी चीज़ है कि इस दवा से किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, किसी भी प्रकार का दुष्प्रभाव आपके शरीर पर नहीं पड़ता, यानी बिना किसी प्रकार के हानि पहुंचाए हुए आपके दर्द को जड़ से ख़त्म कर सकता है। यदि इसको आप नियमित रूप से लेते हैं तो आपकी दर्द को बहुत ही जल्दी यह आपको निजात दिला सकता है। तो याद रखेंगे hymusa. दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे कि इस दवा में आखिर ऐसी कौन सी मेडिसिन है, किस किस चीज़ से यह hymusa तैयार किया गया है। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहला जो मेडिसिन मिला हुआ है वह homeopathic के एसिड बेंजोइक। तो एसिड बेंजोइक मिला हुआ है, खास करके जिन भाइयों, जिन दोस्तों को अगर साइटिका या गठिया है और उनकी पेशाब में जलन रहता है और जलन के साथ उनकी पेशाब में बहुत दुर्गंध आता है, अर्थात उनकी पेशाब में अगर एल्बुमिन हो तो अक्सर देखा जाता है कि जिन व्यक्ति में साइटिका या गठिया वाले व्यक्ति में तो उसमें आपको एल्बुमिन उनके पेशाब की में अक्सर देखा जाता है। तो इसलिए इसमें आपको एसिड बेंजोइक इसमें मिक्स किया गया है, मिलाया गया है। और दोस्तों अगली मेडिसिन है वह अर्निका, जो कि क्यू पोटेंसी को इसमें डाला गया है, मिलाया गया है, जो कि अर्निका यदि किसी कारण से या आपको कभी भी किसी कारण से अक्सर देखा जाता है कि उनको चोट लग जाता है या कहीं ना कहीं किसी काम करते समय भी या एक्सीडेंट हो गया, गिर गए और इसके कारण अगर चोट का दर्द हो, और अक्सर देखा जाता है कि अगर चोट आज लगा लेकिन उस समय आप फर्स्ट एड लेते हैं या एलोपैथिक दवा खाते हैं और उस समय वह कुछ समय के लिए दब जाता है, लेकिन विगत देखते हैं कि 2 साल 4 साल या 5 साल के बाद पुनः अगर दर्द होता है भयंकर चोट के कारण, तो उसमें अर्निका बहुत ही इफेक्टेड है। अगली मेडिसिन है दोस्तों वह है ब्रोनिया एल्ब। तो ब्रोनिया एल्ब जो है, ये ब्रोनिया एल्ब मदर टिंचर इसमें में डाला गया है। तो इसमें ब्रोनिया एल्ब अक्सर जिनको दर्द होता है और जो दर्द दबाने या मालिश करने पर, किसी भी प्रकार के मालिश करने पर उनको आराम होता है, और जो खास करके बाईं ओर से स्टार्ट होता है और दाईं ओर जाता है तो उसमें यह दवा और ज़्यादा है। तो ये चूँकि ये ब्राउनिया एल्ब भी इसमें डाला गया है। अगली मेडिसिन है दोस्तों डलका मारा। जो डलका मारा उसमें ज़्यादा इफेक्टेड है, जो खास करके जाड़े के दिनों में अगर ठंड लगने की वजह से या पानी में भीगने की वजह से अगर आपको दर्द बढ़ता है, थोड़ी सी अगर पानी अगर हम यूज करते हैं या ठंडा लगता है जिसके कारण अगर दर्द बढ़ जाता है तो उसमें डलका मारा इफेक्टेड है। और अगली मेडिसिन है दोस्तों वह है काली आयोड। और इसके बाद है जो रोडोडेंड्रॉन, जो अक्सर देखा जाता है कि जब आपको आकाशीय परिवर्तन, यानी आकाशीय परिवर्तन कहने का मतलब है कि जब आकाश में बादल लगा हो या वर्षा की संभावना हो या आंधी तूफान जिस समय उड़ता है, उस समय उस अवस्था में अगर आपको दर्द बढ़ता है तो उसके लिए आपको रोडोडेंड्रॉन को इसमें मिलाया गया है। और अगली मेडिसिन है दोस्तों रस्टक्स, रूटा जी, ये सारे के सारे मेडिसिन को कंबाइन करके यह आपको hymusa syrup तैयार किया गया है, जो किसी भी प्रकार के, चाहे जैसा भी दर्द हो, सभी प्रकार के दर्द के लिए यह बहुत ही उपयोगी साबित होता है। तो आप याद रखेंगे hymusa syrup. और दोस्तों यह जो syrup है यह विजल कंपनी की आती है और ये बहुत ही दर्द में इफेक्टेड है। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा और अच्छे से इस syrup के बारे में आपको समझ में भी आ गया होगा। तो आप यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों और मित्रों तक अधिक से अधिक इसको शेयर करना न भूलें, ताकि मैं आप लोग के लिए हमेशा मैं नए नए वीडियो अपलोड करते रहें, जिससे कि हमारी भी हौसला बढ़े और आप लोग का स्नेह मिलता रहे। और कहीं भी अगर आप लोग को किसी भी प्रकार की परेशानियां या दिक्कत होती है तो प्लीज़ आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर के कमेंट्स करके आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। मैं हमेशा आपके सवाल को जवाब देने के लिए तत्पर रहूँगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए लेते हैं आप लोगों से विदा। फिर अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।